Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे India का Pinka Missile System को लेके, जिसमें फ्रांस अपने तरफ से इंटरेस्ट शो किया है और फ्रांस अपने तरफ से पिनाका जो Missile सिस्टम है उसका एवोल्यूशन भी स्टार्ट किया है। हो सकता है कि आगे जाके हम लोग को देखने को मिले फ्रांस अपने तरफ से India को कोई ऑर्डर प्लेस करे, जिसमें India अपने तरफ से India का जो ये Defense सिस्टम है, मतलब ये जो Pinka Missile System है, ये फ्रांस को जाके एक्सपोर्ट कर रहा है। प्रेजेंटली ये जो news है ये सिर्फ वर्ल्ड मीडिया नहीं, ये इंडियन मीडिया जो है वो भी अपने तरफ से कवर कर रहे हैं। फ्रांस के जो आर्मी ऑफिसर है वो India के ये बात बोला है। ऑन the other side अगर देखा जाए, अगर ऐसा जो डील है ये अगर हो जाता है तो, तो नो डाउट ये one of the major step होगा India का जो defense एक्सपोर्ट है उसमें, क्योंकि हम लोग को पता है कि प्रेजेंटली जो ज़्यादातर कंट्रीज India से अपने Defense इक्विपमेंट खरीदते हैं उसमें यूएस, आर्मेनिया ये सब कंट्रीज है। और अगर फ्रांस अपने तरफ से ये डील फाइनल कर देता है तो ये India के लिए one of the biggest achievement होगा। क्यों? क्योंकि फ्रांस यूएन काउंसिल का एक मेंबर है और नो डाउट अगर यूएन काउंसिल का कोई मेंबर India से Missile खरीदता है तो ये India के Defense के लिए ये एक वन ऑफ the achievement है। आगे जाके हो सकता है कि India को बहुत सारा ऑर्डर देखने को मिले डिफरेंट कंट्रीज से, जिसमें वो लोग अपने तरफ से India से Defense इक्विपमेंट खरीदे। तो जब ये news पब्लिक हुआ तो नो डाउट बहुत सारे क्वेश्चन अराइज हुआ। पहला क्वेश्चन, फ्रांस क्यों India से India का जो Pinka Missile System है वो खरीदेगा? सेकेंड क्वेश्चन, अगर फ्रांस और India के बीच में यह डील होता है तो एक्सपेक्टेड वैल्यूएशन क्या होगा? थर्ड क्वेश्चन, इस डील से India को क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा? फोर्थ क्वेश्चन, क्या ये ट्रंप का इलेक्शन जीतने का वाला जो आफ्टर इफेक्ट है उसी का एक पार्ट है? अगर है तो इन फ्यूचर हम लोग को और क्या देखने को मिलेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, India के पास आज के डेट में ऐसा क्या-क्या Missile सिस्टम है जो आगे जाके India डिफरेंट कंट्रीज को अगर जरूरत पड़ता है तो एक्सपोर्ट कर सकता है या फिर अपने तरफ से सेल कर सकता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, India का Defense एक्सपोर्ट का क्या हालत है? लास्ट कुछ सालों में अगर हम लोग देखें एग्जैक्टली Defense एक्सपोर्ट किस लेवल पे चल रहा है या फिर इसमें कुछ तरक्की हो रहा है नहीं, ये सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको इसी वीडियो में मिलेगा। और लास्ट क्वेश्चन, अगर ये डील हो जाता है तो इससे आगे जाके क्या प्रॉब्लम हो सकता है और वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या हो सकता है? तो सारा जो क्वेश्चन है, ये सारा क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन से, एग्जैक्टली फ्रांस क्यों India के Pinka Missile System में इतना इंटरेस्टेड है? आज के डेट में अगर हम लोग देखें, पिनाका एक ऐसा Missile सिस्टम है जो वार टेस्टेड है। India के साथ जब पाकिस्तान का वार हो रहा था कारगिल में, at that point of time India अपने तरफ से यही Missile सिस्टम को यूज किया था और आगे जाके आपको पता है कि India ने ये वार जीत भी लिया था। अब वार जीतने के पीछे बहुत सारे रीजन है, मगर वार में अगर कोई Missile यूज होता है at that point of time वो Missile कितना कार्यकर है या फिर उस Missile का कितना सक्सेसफुल है ये तो पता चल जाता है, जिससे हम लोग को ये पता है कि पिनाका नो डाउट ये one of the एडवांस Missile सिस्टम है आज के डेट में India का, जो काफी सक्सेसफुल है, जो वार टेस्टेड भी है। सिर्फ India नहीं, आज के डेट में अगर हम लोग आर्मेनिया को देखें, आर्मेनिया भी अपने तरफ से यही मिसाइल्स को वार में यूज किया है और no doubt they are satisfied with the performance of this type of missile. इसके वजह से ही फ्रांस ने अपने तरफ से ये मिसाइल्स का जो ऑर्डर है ये प्लेस करने का सोच रहा है और हो सकता है कि आगे जाके फ्रांस ये ऑर्डर अपने तरफ से कंप्लीटली प्लेस कर दे। सेकेंड क्वेश्चन, अगर ये डील होता है तो एग्जैक्टली इसका वैल्यूएशन क्या होगा? अगर हम लोग देखें ये डील का कुछ बात अभी तक हुआ नहीं है तो हम लोग अभी से बोल नहीं सकते कि भाई ये जो डील है इतना रुपए का या फिर इतना डॉलर्स का है। ऑन द अदर साइड अगर एक्सपर्ट का माने तो हम लोग को पता है कि पिनाका जो Missile सिस्टम है इसका एक यूनिट का प्राइस आता है आपका 60 से 65 मिलियन डॉलर। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए, अगर फ्रांस India से ये डील करता है at that point of time, हम लोग उम्मीद कर सकते हैं जो डील होगा वो काफी फेज में होगा, वो ऐसा नहीं है एक सिंगल फेज में होगा। और पर फेज का वैल्यूएशन एक्सपेक्ट किया जा रहा है 300 से 600 मिलियन डॉलर का हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है India का क्या बेनिफिट होगा। आज के डेट में हम लोग को पता है कि दुनिया जो है ये कंप्लीटली वार के तरफ जा रहा है। On the other side India अपने तरफ से Defense इक्विपमेंट जो है ये मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। पहले यूएस लेता था, आर्मेनिया लेता था, आज के डेट में फ्रांस भी ले रहा है। ऐसा नहीं कि फ्रांस पहली बार ले रहा है, फ्रांस के साथ हम लोग का जो है एग्जैक्टली बहुत दिन से ये Defense डील चलता ही है। मगर अभी तक जितना भी डील होता था, मतलब जितना India फ्रांस को एक्सपोर्ट करता था, उसमें उस लेवल पे इतना वैल्यूएशन जो है उसका उतना कुछ खास नहीं रहता। अगर ये डील होता है तो नो डाउट ये one of the biggest valuation होगा अभी तक India और फ्रांस के बीच में जितना भी Defense डील हुआ है उनमें से। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, जैसे मैंने कहा कि वार रिलेटेड सिचुएशन जो है ये वार दुनिया में बढ़ता जा रहा है, जिससे आगे जाके अगर कोई भी कंट्री अपना Defense डील किसी कंट्री के साथ करता है और वार लाइक सिचुएशन क्रिएट होता है at that point of time, वो हमेशा ट्रस्ट करेगा जिससे वो पहले ही अपना Defense डील किया है उस कंट्री को। तो हो सकता है कि अगर अगर जरूरत पड़े फ्रांस को at that point of time ये डील फ्रांस फिर से रिपीट करे या फिर ये ऑर्डर फिर से रिपीट करे। ऑन द अदर साइड इसको छोड़ के भी अगर हम लोग देखें, अगर जैसे मैंने आपको कहा कि फ्रांस आज के डेट में एक यूनाइटेड नेशन काउंसिल का एक मेंबर है, अगर ऐसा कोई कंट्री India से Defense आइटम खरीदता है तो नो डाउट ये वन ऑफ द एडवर्टाइजमेंट होता है India का पूरा ऑल ओवर वर्ल्ड में। आगे जाके हो सकता है डिफरेंट जो अदर कंट्रीज है वो लोग भी आके India को यही सेम प्रोडक्ट के लिए या फिर दूसरा Defense इक्विपमेंट के लिए अपना जो ऑर्डर है वो प्लेस करेगा। नेक्स्ट पॉइंट है ट्रंप का आफ्टर इफेक्ट। अगर हम लोग अभी से देखें तो दुनिया में बहुत सारा कंट्रीज है, उन लोगों का कहना है कि फ्यूचर में जाके नाटो का जो पावर है अभी उस लेवल पे नाटो के पास पावर नहीं रहेगा। ट्रंप आने के वजह से हो सकता है कि नाटो का जो पावर है ये धीरे धीरे घटता जाए, जिसके वजह से ही आज के डेट में अगर देखें यूरोपियन जो कंट्रीज है वो लोग अपने तरफ से सेल्फ सफिशियंट होने का मतलब प्रयास कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग फ्रांस को ही ले ले या फिर डिफरेंट अदर यूरोपियन कंट्रीज को भी ले ले, हर कोई सोच रहा है कि भाई हम लोग सिर्फ यूएस के भरोसे बैठा नहीं रहेंगे, हम लोग अपने तरफ से अपना जो सेल्फ Defense है उसको हम लोग इंक्रीज करेंगे। ऑन the other side ये सब जब करने जा रहे हैं at that point of time countries जो है वो अपने तरफ से उसी कंट्री को ट्रस्ट करेगा जिन लोगों के साथ उन लोगों का पहले Defense डील हुआ है, क्योंकि नया कंट्री के साथ डील करने में बहुत सारा क्वेश्चन भी अराइज कर सकता है। ऑन the other side आप बोल ही सकते हैं कि भाई अगर नेटो का मेंबर है कोई country at that point of time वो लोग कैसे ये Defense मतलब ये डील कर सकते हैं, तो ये भी एक क्वेश्चनेबल पार्ट है। इसके अलावा भी अगर देखें ट्रंप का जो आफ्टर इफेक्ट है उसमें अगर हम लोग देखें कि फ्रांस ने ये ऑर्डर प्लेस किया है तो हो सकता है कि हम लोग मान सकते हैं कि आगे जाके फ्रांस अपना खुद का सोच रहा है कि भाई आगे अगर कोई हम लोग के ऊपर अटैक करे at that point of time हम लोग को अभी से अपना जो Defense है वो उसको और भी मजबूत करना है, जिसके वजह से वो लोग India को ट्रस्ट किया है और India का ये मिसाइल्स पे वो लोग अपना मतलब एवोल्यूशन कर रहे हैं। हो, हो सकता है कि आगे जाके फ्रांस अपनी तरफ से ये ऑर्डर भी प्लेस कर दे बहुत ही जल्दी। अब आते हैं India के पास और क्या-क्या Missile सिस्टम है। आज के डेट में अगर हम लोग देखें कि India के पास बहुत सारा Missile सिस्टम है जो अगर चाहे India, India में वो मेड इन India है एग्जैक्टली वो अपने तरफ से बना के वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, मगर उसमें एक मेजर पार्ट है India का जो defense एक्सपोर्ट पॉलिसी है वो। अगर India के defense एक्सपोर्ट पॉलिसी India को परमिट करता है कौन सा कंट्री को एक्सपोर्ट करे उसके ऊपर देख के at that point of time India अपने तरफ से डिफरेंट जो Missile है वो दुनिया में एक्सपोर्ट कर सकता है। For example BrahMos supersonic cruise missile, Akash surface air missile, Nag anti tank guided missile, saw smart anti airfield weapon air to surface missile, Barak eight surface to air missile, Trishul short range surface to air missile, Maitri short range air defence system, Nirbhay supersonic cruise missile, L R SAM long range surface to air missile और धनुष बैलिस्टिक Missile. मगर जैसे मैंने अब कहा कि India का जो Defense पॉलिसी है उसके ऊपर डिपेंड करके आगे India डिसीजन लेगा कि कौन सा कंट्री को क्या बेचना चाहिए या फिर नहीं चाहिए। उसके बाद India अपने तरफ से आगे जाके हो सकता है कि कोई कंट्री को परमिट करे कि भाई आप लोग हम लोगों से ये Missile खरीद सकते हो। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, जो पॉइंट है एग्जैक्टली India का जो defense एक्सपोर्ट है उसमें एग्जैक्टली India कैसे परफॉर्म कर रहा है। अगर हम लोग पास्ट कुछ सालों में देखें तो India का जो defense एक्सपोर्ट है ये हमेशा बढ़ रहा है और कंटिन्यूअसली ये जो ग्राफ है ये बढ़ता ही जा रहा है। प्रेजेंटली अगर हम लोग 2023 में देखें तो India ने राउंड अबाउट 2 बिलियन डॉलर का defense एक्सपोर्ट किया था और India एक्सपेक्ट कर रहा है कि बहुत ही आने वाले सालों में बहुत जल्दी ही ये 5 बिलियन डॉलर तक India टच कर देगा। अब आते हैं इस वीडियो का लास्ट पॉइंट पे कि अगर ये डील हो जाता है तो आगे जाके क्या प्रॉब्लम अराइज कर सकते हैं या फिर उसका क्या सोल्यूशन है। जो प्रॉब्लम अराइज कर सकते हैं वो हम लोग को पता ही है कि वेस्ट में बहुत सारा कंट्रीज है जो ये अभी तक यूएस का कहने पे डिफरेंट टाइम में यूक्रेन को डिफरेंट लेवल पे सपोर्ट किया है, चाहे वो मॉनिटरी सपोर्ट हो, चाहे वो अपने तरफ से जो Defense इक्विपमेंट का प्रोवाइड करना हो। ऐसे बहुत सारे कंट्रीज है वेस्ट के जो अपने तरफ से डिफरेंट टाइम में यूक्रेन को सपोर्ट किया है। तो आगे अगर कोई वेस्टर्न कंट्रीज India से कुछ Defense इक्विपमेंट खरीदता है और वही इक्विपमेंट वो लोग अपने तरफ से आगे जाके वो यूक्रेन को सप्लाई कर देता है और यूक्रेन वही इक्विपमेंट को अगेंस्ट रशिया यूज करता है, at that point of time ये India के लिए एक प्रॉब्लम हो सकता है। क्योंकि हम लोग को पता है कि रशिया और India का जो रिलेशन है ये बहुत साल से कि-, किस लेवल पे है और आज के डेट में भी रशिया अपने तरफ से हमेशा India के लिए स्टैंड लिया है, India को हेल्प किया है, no doubt. On the other side अगर India रशिया का रिलेशन के बीच में कुछ ब्रेक डाल सकता है at that point of time Ukraine हो सकता है कि अपने तरफ से वो यूज करे, मगर इसमें भी एक सोल्यूशन है। सोल्यूशन जो है वो है India का Defense एक्सपोर्ट पॉलिसी। अगर India का Defense एक्सपोर्ट पॉलिसी में ये कहा जाता है कि at that point of time जो भी कंट्री को India जो भी वेपन बेच रहा है और India उसमें कंप्लीटली एक डील रखता है या फिर एक क्लॉज रख देता है कि आगे जाके आप कौन सा कंट्री के लिए ये यूज कर सकते हो या फिर कौन सा कंट्री के अगेंस्ट में आप ये यूज कर सकते हो, at that point of time हो सकता है कि ये जो प्रॉब्लम है ये अराइज ना हो। ऑन द अदर साइड जैसे हम लोग को पता है कि जब ट्रंप अपना भाषण दे रहे थे, मतलब कुछ दिन पहले इलेक्शन से पहले, at that point of time Trump ने पूरा क्लीन एंड क्लियर बोल दिया था कि भाई ये जो वार है ये यूक्रेन का ये मैं खत्म कर दूंगा। तो हो सकता है कि ये जो वार है ये पहले ही खत्म हो जाए, जिससे India को ये जो डर, जैसे मैंने आपको कहा कि अगेंस्ट रशिया ये वेपन यूज ना हो, वो हम लोग को सोचना नहीं पड़े। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ऐसे ही वीडियो और देखते हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P L में जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Different type of interesting videos जो है आपको मिल जाएगा। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचता है कि आपको क्या देखना अच्छा लगता है। हो सकता है कि कल वो भी सेम चीज देखना शुरू कर दे। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। जब भी चैनल में जा रहा है सब्सक्राइब करें, at that point of time जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियोस डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप वो वीडियो देख पाएंगे। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।